दोस्तों, अक्सर हम लोग अगर काफी दिनों तक अपने शरीर पर ध्यान नहीं देते, तो एक बात की कसम तो खाते हुए जरूर कहते हैं कि कल से सुबह वाक करने जरूर जाएंगे, यानि सुबह की सैर अपने दिन की शुरुवात करने के लिए, अपने को ताजगी और एनर्जी से भर देने के लिए सबसे बहतर समय है। आज जहां हम सब एक तेज भागती हुई दुनिया में जी रहे हैं, वही सुबह का कुछ समय अपने लिए निकालना एक स्वस्त और खुशहाल जीवन का आधार हो सकता है। इमेजन कीजिये कि सूरज की पहली रौशनी के साथ आप बाहर कदम रखते हैं और निकल चलते हैं प्रकृती के बीच। आप केवल चल नहीं रहे बलकि हर एक स्टेप के साथ अपने आपको सकरात्मक उर्जा से खुद को भर रहे हैं। चलिए जानते हैं कि क्या है सुबह की सैर के दस बेशकीमती फायदे। नमबर वन, मूड को बहतर करती है रोजाना की मौनिंग वॉक। अपने दिन की शुरुआत टहलने से करने से आपका मूड अच्छा होता है। तनाव में कमी आती है, आप खुश महसूस करते हैं। आपकी बॉडी भी फील गुड केमिकल रिलीज करती है, जिन्हें एंडॉर्फिन्स कहा जाता है, जिससे आप अधिक रिलाक्स महसूस करते हैं। नमबर टू, इंक्रीस एनरजी लेवल्स। सुबह की ब्रिस्क वॉक आपके मेटाबोलिज्म को फास्ट कर सकती है। वॉक से शरीर में ऑक्सीजन का फ्लो इंक्रीस होता है, जिससे आप पूरे दिन खुद को उर्जावान महसूस करते हैं। नमबर थ्री, इंप्रूव्स हार्ट हेल्थ। नियमिच सुबह की सैर आपके ब्लड प्रेशर को कम करने में मदद करती है। शरीर में ब्लड सर्कुलेशन बहतर होता है, जिससे रिदय रोगों के जोखिम को कम करने में मदद मिलती है। नमबर फोर, मानसिक स्पष्टता को बढ़ाती है रोजाना की मौनिंग वॉक। टहलने जाने से आपका दिमाग बहतर काम करता है। यह आपको स्पष्ट सोचने, चीजों को याद रखने और नए विचारों के साथ आने में मदद करता है। पैदल चलना आपको अधिक रचनात्मक बनने में भी मदद करता है, क्योंकि इससे आपको शान्ति से सोचने और अच्छे नए विचारों के साथ आने का समय मिलता है। नमबर फाइव, वजन कम करने में सहायक। सुबह की सैर आपके वजन को कम करने में मदद कर सकती है। जब आप वॉक करने के साथ-साथ अपने खान-पान पर भी ध्यान देते हैं, तो आपका मेटाबोलिजम बहतर होता है। इंसुलिन सेंस्टिविटी में सुधार होता है। आपकी बॉडी कैलोरीज को तेजी से घटा सकती है, जिससे आपका शरीर स्वस्थ और मजबूत बनता है। रोजाना की फिजिकल अक्टिविटी जैसे मौनिंग वॉक आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाती है, जिससे आपका शरीर रोगों से बहतर तरीके से फाइट कर पाता है। अगर सुबह की सेर की आदत डाल ली जाए, तो रात को अच्छी नींद का आनंद मिल सकता है। पैर चुरू करें, तो उन्हें इस समस्या से आराम मिल सकता है। नमबर एट, डाइबिटीज से बचाव। तीस से पैतालिस मिनट तक की मौर्निंग वॉक आपकी कैलोरीज बर्न करने में मदद करती है। साथ ही बलड शुगर लेवल्स को नियंतरित करने में मदद करती है। इस से टाइब टू डाइबिटीज के होने का खत्रा कम होता है। और यदि आपको डाइबिटीज है, तो फिर नियमित रोजाना वॉक से आप अपने शुगर लेवल्स को कंट्रोल कर सकते हैं। डाइबिटीज के मरीजों को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि खाली पेट, सैर या अन्य फिजिकल एक्टिविटी करने से उनका शुगर लेवल्स डिप कर सकता है। अतह अपने डॉक्टर से परामर्श लेकर वह अन्य बातों का ध्यान रखकर वॉक शुरू करे। रोजाना मॉर्निंग वॉक आपकी पाचन क्षमता में भी सुधार करती है। फिजिकल एक्टिविटी नहीं करने से पाचन से संबंधित कई समस्या जैसे ब्लोटिंग, कॉंस्टिपेशन, गैस्ट्रिक आदी हो सकती है। तो यदि आप रोजाना सैर के लिए समय निकालते हैं, तो पाचन संबंधित कई समस्याओं में सुधार हो सकता है। दोस्तों, मौर्निंग वॉक केवल एक एक्सरसाइज नहीं है, बलकि ये आपको एक मौका भी देती है, अपने दोस्तों के साथ समय बिताने का। दोस्तों के साथ कई बार आपको ठकान भी महसूस नहीं होती और आप कई दूर तक की सैर कराते हैं। दोस्तों संग हलकी फुलकी बातें करनी हो या चाय की चुसकी लेते हुए किसी बात पर चर्चा, ये सब आपका न केवल तनाव कम करता है, बलकि पूरे दिन के लिए आपको उर्जा से भी भर देता है। साथ ही प्राकृतिक वातावरण में सुबह की सैर के विभिन्न लाब होते हैं। यह सैर न केवल आपके शारीरिक स्वास्थ्य को बढ़ावा देती है, बलकि आपको मानसिक तोर पर भी मदद करती है। प्राकृतिक सौंदर्य का आनंद लेना, हरियाली के बीच चलना और ताजगी की सांसें लेना, मन को शांती और सुकून प्रदान करता है। तो दोस्तों, यह रहे सुबह की सैर के अधभुत लाब, तो अब सुबह की सैर के लाब को देखते हुए, अपने आपको तयार करें और निकल चले सुबह की सैर के लिए। और दोस्तों आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें